नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। यूक्रेन के इवानो शहर में एमबीबीएस की पढ़ाई करने गई रीवा शहर की बिटिया साक्षी सिंह परिहार बुधवार की रात सुरक्षित घर पहुँच गई हैं। साक्षी सिंह ने बताया कि समय रहते भारत सरकार की ओर से यूक्रेन में फंसे छात्रों को नज़दीकी बॉर्डर पहुँचने की एडवाइजरी जारी की। साक्षी ने बताया कि मुझे भरोसा था अपने इंडियन गवर्नमेंट पर कि वे हमें यूक्रेन से सुरक्षित निकाल लेगी। भारत सरकार की मैं आभारी हूँ। रीवा जिले में रक्तदान को प्रोत्साहित करने के लिए जगह जगह स्वैच्छिक रक्तदान शिविर आयोजित किए जा रहे हैं। कलेक्टर मनोज पुष्प और एसएसपी नवीन भसीन ने मॉडल साइंस कॉलेज में विद्यार्थियों व सामाजिक संगठनों के प्रतिनिधियों से संवाद कर रक्तदान के लिए प्रेरित किया एवं कहा कि 4 मार्च को सुबह 10 बजे से ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में संजय गांधी स्मृति हॉस्पिटल पहुंचकर शिविर को सफल बनाएँ। कलेक्टर मनोज पुष्प ने कहा कि रक्तदान महादान है। स्वस्थ व्यक्ति द्वारा दिए गए रक्त की पूर्ति 24 से 48 घंटे में होती है। नियमित रक्तदान करने वाले व्यक्तियों में रक्त की गुणवत्ता बहुत अच्छी होती है। मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने प्रदेश में चौराहों पर लगी मूर्तियों के संबंध में बड़ा फैसला सुनाया है। कोर्ट ने कहा है कि प्रदेश में 18 जनवरी 2013 के बाद चौराहों पर लगी सभी मूर्तियाँ हटाई जाएँगी। कोर्ट ने यह फैसला गुरुवार को भोपाल के टीटी नगर चौराहे पर लगी पूर्व मुख्यमंत्री अर्जुन सिंह की प्रतिमा के संबंध में दायर याचिका पर सुनवाई के बाद दिया। याचिकाकर्ता ने कहा था कि मूर्तियों से ट्रैफिक प्रभावित होता है। कोर्ट ने भोपाल नगर निगम और राज्य सरकार पर तीस हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया है। इसमें से दस हजार रुपये याचिकाकर्ता को मिलेंगे। मध्य प्रदेश उच्च शिक्षा विभाग ने कॉलेज छात्रों के हित में बड़ा फैसला लिया है, जिसके तहत प्रदेश में डिजिटल और स्किल विद्यालय की स्थापना होगी। इसके लिए उज्जैन में डिजिटल और भोपाल में स्किल विद्यालय की स्थापना की जाने का फैसला लिया है। उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि आने वाले समय में प्रदेश के अन्य जिलों में भी इसकी स्थापना की जाएगी। बता दें कि देश की पहले डिजिटल यूनिवर्सिटी केरल में स्थापित है। इसके बाद अब इसकी स्थापना मध्य प्रदेश में होगी। गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी सुधीर कुमार सक्सेना जी मध्य प्रदेश के नए डीजीपी होंगे। डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि यूक्रेन में फंसे मध्य प्रदेश के चार सौ चौवन लोगों की सूची विदेश मंत्रालय ने प्रदेश के गृह विभाग को भेजी है। इनमें से 202 बच्चे प्रदेश वापस आ चुके हैं एवं चार सौ चौवन परिवार में से 430 परिवार से पुलिस प्रशासन के अधिकारी लगातार संपर्क में हैं। मध्य प्रदेश में पिछले 24 घंटे में कोरोना के 141 नए केस आए हैं, जबकि छह सौ चौवन लोग ठीक हुए हैं। वर्तमान में कुल एक्टिव केस 2233 है। प्रदेश में वर्तमान में संक्रमण दर जीरो दशमलव इकतालीस प्रतिशत और रिकवरी रेट संतानवे दशमलव अस्सी प्रतिशत है। प्रदेश में कल कोरोना के चौंतीस हजार चौंतीस टेस्ट किए गए।
इंदौर में बुधवार देर रात आए कोरोना बुलेटिन के अनुसार 4,750 सैंपल की जांच की गई, जिसमें 24 पॉजिटिव आए। वहीं स्वस्थ होकर डिस्चार्ज होने वाले मरीजों की संख्या 75 रही। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।